Hello dear students, welcome to all of you in G1 Education. एक बार फिर से आप सबका स्वागत है आपके अपनी इस लाइव प्लेटफॉर्म पर। और आज अपन डिस्कस करेंगे एक इम्पोर्टेंट टॉपिक्स के रिगार्डिंग, जो कि cbse class 10 के अंदर साइंस में एक चैप्टर है और काफ़ी इंपॉर्टेंट है। वहीं पर आरबीएससी के अंदर अपन यदि इसी चैप्टर की बात करें तो वो बॉडी सिस्टम होता है, यानी कि शरीर के जो तंत्र होते हैं वो होते हैं। बट अपन एक साथ नहीं पढ़ेंगे, दोनों को सेपरेटली पढ़ेंगे। cbse के अंदर अपन इस चैप्टर को अभी इस टाइमिंग में लेते हैं, मतलब इस चैप्टर को अपन डिवाइडेड करके सेशन वाइज अपन इसको कंप्लीट करेंगे। उसका फर्स्ट सेशन आज स्टार्ट कर रहे हैं, वन बाय वन आपको सेशन वाइज मिल जाएगा और आप उससे पूरी कंप्लीटली इसको स्टडी कर पाएंगे। वहीं पर अपन आरबीएससी की बात करेंगे तो उसको मैं टाइमिंग शेड्यूल कर दूंगा, इवनिंग के अंदर उसका टाइमिंग शेड्यूल होगा और उस टाइमिंग पर उनको इनकी क्लासेस अवेलेबल कर दी जाएगी। तो आज अपन डिस्कस करेंगे life process के बारे में और इसके अंदर काफ़ी इंपॉर्टेंट है और ये ऐसा चैप्टर है जो कि आपकी डेली लाइफ से काफ़ी सारे एग्जाम्पल्स, काफ़ी सारे ऐसे एक्टिविटीज़, प्रोसेसेस आपको मिल जाएगी जो इस चैप्टर को कहीं ना कहीं से कोरिलेट करेगी। I think ये ऐसा चैप्टर है जिसको समझने के लिए आपको थोड़ा सा एफर्ट लगाना होगा, यानी कि आपकी डेली लाइफ में जो भी होता है उसके रिगार्डिंग आपको कोरिलेट करना होगा। यदि आपने ऐसा किया तो I am 100% surely कि आपको ये चैप्टर एक बार समझ आ गया ना तो पूरी लाइफ में आप इस चैप्टर को नहीं भूल पाएंगे। ठीक है, तो उसके लिए लास्ट तक बने रहना है, लास्ट तक वीडियो को वॉच करना है, क्लास को पूरी कंसंट्रेशन के साथ देखना है। पूरा चैप्टर आपको इस तरीके से कवर हो जाएगा, I think कभी भूल नहीं पाओगे, लेकिन उसके लिए आपको कंसंट्रेशन से ही रहना होगा, कंसंट्रेशन से आपको इसको पढ़ना होगा। ठीक है, तो बात करेंगे आज अपन इसके बारे में, life process के बारे में। तो स्टार्ट करें इस चैप्टर को, और स्टार्ट करने के साथ ही वीडियो को लाइक और शेयर करें। नए चैनल पर विजिट करें तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करें, ताकि आगे भी आपको इसी तरीके से अदर चैप्टर्स भी अवेलेबल करवा दी जाए और उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज के अपने इस फर्स्ट सेशन को, पार्ट फर्स्ट को, life process. तो चलिए स्टार्ट करते हैं। आज अपन बात करेंगे life process के बारे में। एक्चुअली life process होता क्या है, life process के अंदर कौन कौन से बॉडी सिस्टम हैं जो इंक्लूडेड हैं, और विदाउट एनी डिस्टर्बेंस, ठीक है, किस तरीके से बॉडी सिस्टम है, बॉडी है, वर्कआउट होती हैं। यदि किसी भी बॉडी सिस्टम में कुछ डिफ़िकल्टी आ जाती है, एबनॉर्मलिटीज आ जाती हैं, तो life process पे क्या इफेक्ट होता है वो सारा अपन डिस्कस करेंगे आज। तो लास्ट तक कंसंट्रेटिव होकर बैठेंगे और कम्प्लीटली स्टडी करेंगे। और मैं एडवाइस ये भी करूँगा कि आप अपना नोटबुक साथ में रखें, ताकि जो इंपॉर्टेंट थिंग है, इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं, उनको आप नोट करें। वैसे ये नोट्स बहुत ही सूटेबल है आपके लिए, स्पेशली उन सभी स्टूडेंट्स के लिए बोल रहा हूँ जो कि अभी बोर्ड्स एग्जाम के प्रिपरेशन कर रहे हैं। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। और स्टार्ट करने के साथ ही सबसे फर्स्ट वन अपन बात करेंगे कि what is life process, यानी life process का एक्चुअली मीनिंग होता क्या है, life process होती क्या है, कौन कौन से सिस्टम है। तो आप देख पा रहे होंगे डेफिनेशन आपके सामने है, all living thing perform certain life process, यानी सभी जो लिविंग थिंग है, लाइक ह्यूमन एक बहुत ही अच्छा एग्जांपल आप ले सकते हैं कि वो क्या करते हैं, सर्टेन life process करते हैं, परफॉर्म करते हैं, लाइक ग्रोथ, excretion, respiration और सर्कुलेशन। इनके बारे में आप सब कुछ जानते होंगे, पिछली क्लासेज में आपने काफ़ी कुछ पढ़ा होगा। ठीक है, I think सबने पढ़ा है इनके बारे में, फिर भी अपन इस चैप्टर के अंदर इनके बारे में कंप्लीटली स्टडी करेंगे। Don't worry, continuously concentrated होके पढ़ते रहे। तो life process का एक्चुअल मीनिंग आप समझ गए होंगे कि कोई भी लिविंग थिंग हो, कोई भी ऑर्गेनिज्म हो, लाइक एग्जांपल अपन लेके चले एक ह्यूमन है, तो वो कुछ सर्टेन परफॉर्मेंस करते हैं, यानी कुछ ऐसी प्रोसेसेस वो करते हैं जिसके थ्रू वो लाइफ के अंदर, वर्ल्ड के अंदर सर्वाइवर कर पाते हैं। तो वो सारी प्रोसेस जो होती हैं वो क्या होती हैं, life processes होती है। It means ये है कि वो सभी प्रोसेस, वो सारी प्रोसेस जिनके बिना एक ह्यूमन बीइंग सर्वाइव नहीं कर पाया, नहीं कर सकता, उन सभी प्रोसेस को life process कहते हैं। एक और डेफिनेशन है आपके सामने, देखेंगे। All the process like respiration, digestion which together keep the living organism alive and perform the job of body maintenance are called the life process. It means आप समझिए होंगे कि वो सभी all the process like respiration, digestion, excretion, circulation, ये सारी प्रोसेस कोऑर्डिनेशन के साथ वर्कआउट होती हैं। Together keep living organism alive, perform the job of the body maintenance, यानी कि बॉडी के मेंटेनेंस को प्रिपेयर करने के लिए, उसके मेंटेनेंस को बनाए रखने के लिए ये सारी जो प्रोसेसेस हैं वो क्या होती हैं, टुगेदर यानी एक साथ होती हैं। और ये सारी प्रोसेस ही क्या होती हैं, life process होती है। यानी विदाउट एनी कोई सी भी जो प्रोसेस है लाइक रेस्पिरेशन है, digestion है, excretion है, इनमें कोई भी एबनॉर्मलिटीज़ हो जाती हैं, कोई भी प्रॉब्लम आ जाती हैं, तो आपकी life process के अंदर बहुत ज़्यादा एबनॉर्मल प्रोसेसेस होने लगती हैं। लाइक आप समझेंगे कि एक पर्सन है, ठीक है, और उसको अस्थमा है, और I think आप अस्थमा के बारे में जानते होंगे, अस्थमा है और अस्थमा में आपको पता है कुछ कंडीशंस, कुछ सिचुएशन ऐसे आती हैं कि पर्सन को रेस्पिरेशन करने में यानी सांस लेने में डिफ़िकल्टी होती है। तो उस टाइमिंग में आपको देखा होगा आपकी बॉडी किस तरीके से उसके अगेंस्ट कंपनसेट करने का काम करती हैं। यानी समझ गए होंगे कि ये सारी प्रोसेस है, वाइटल प्रोसेसेस हैं, यदि ये सारी कोऑर्डिनेशन के साथ एक साथ काम करती हैं तो बॉडी एक लिविंग ऑर्गेनिज्म का जो सर्वाइवल रेट है या सर्वाइव करने का जो परसेंटेज है वो काफ़ी ज़्यादा हो जाता है। यानी इनके बिना कोई भी पर्सन है सर्वाइव नहीं कर पाता है और ये सारी है जो कि कोऑर्डिनेशन में वर्कआउट होती है। और इन सब को ही क्या कहा जाता है, लाइफ प्रोसेसेस कहा जाता है, जिनको अपन डिटेल्स ही वन बाय वन पढ़ते हैं। I think यहाँ तक आप सबको समझ आ गया होगा। डाउट है तो comment सेक्शन में comment कर दीजिएगा, आपके डाउट भी क्लियर कर दिया जाएंगे। चलिए बात करें अपन life process की, और life process के अंदर अब आगे अपन देखते हैं कि इनको अपन पढ़ेंगे ग्रोथ, आप सब जानते होंगे, digestion, respiration, सर्कुलेशन और excretion. इनको अपन वन बाय वन डिटेल से पढ़ते हैं। जिसको डाउट लगे comment सेक्शन में comment कर देना है, और अपने फ्रेंड्स को, अपने रिलेटिव्स को जो भी बोर्ड एग्जाम्स की प्रिपरेशन कर रहे हैं उनको शेयर कर दीजिएगा ताकि उनको भी इसका बेनिफिट हो सके। तो चलिए आगे पढ़ते हैं। तो सबसे फर्स्ट वन अपन बात करेंगे न्यूट्रिशन, और आप सब बहुत ही अच्छी तरीके से जानते होंगे न्यूट्रिशन मीनिंग क्या होता है, आप समझ रहे होंगे। देखिए मैं समझाने की कोशिश करता हूँ। न्यूट्रिशन यानी न्यूट्रिशन के अंदर आपने डेफिनेशन भी पढ़ी होगी काफ़ी बार कि the all process by which an organism obtain its food, यानी कि कोई भी ऑर्गेनिज्म है फूड्स को लेता है, एक्चुअली में कहें तो फूड्स जो आप फूड सोर्स जहाँ से आप लेते हैं फूड्स को, न्यूट्रिएंट को लेते हैं, वो सारे क्या होते हैं, न्यूट्रिशन होते हैं। यानी न्यूट्रिशन भी एक ब्रांच कह सकते हैं अपन, एक ब्रांच कह सकते हैं जिसके अंदर डील किया जाता है न्यूट्रिएंट्स को। अब न्यूट्रिएंट्स के अंदर आपने पढ़े होंगे माइक्रो न्यूट्रिएंट्स होते हैं, मैक्रो न्यूट्रिएंट्स होते हैं। उसके अंदर आपने carbohydrates, vitamin, proteins, fats, minerals, ये सारे आपने पढ़े होंगे, ठीक है, I think आपने पढ़े हैं, ठीक है। तो उन सबको क्या कहेंगे, न्यूट्रिशन कहते हैं। अब न्यूट्रिशन के अकॉर्डिंग आपके इस चैप्टर के अंदर ह्यूमन बींग्स को, प्लांट्स को, या जो लिविंग ऑर्गेनिज्म है ये और बाकी अदर्स को किस क्राइटेरिया, इस न्यूट्रिशन के क्राइटेरिया के बेसिस पे अलग अलग डिवाइडेड किया है। लाइक फर्स्ट वन आप देख पा रहे होंगे, फर्स्ट वन आप देख पा रहे होंगे न्यूट्रिशन इन प्लांट, और सेकंड वन आप देख पा रहे होंगे न्यूट्रिशन इन एनिमल्स। देखेंगे इसको, न्यूट्रिशन इन प्लांट्स के अंदर क्या होते हैं, देखिए लिखा है प्लांट्स are autotrophs. Autotrophs का मीनिंग आपको याद रखना है, प्लांट्स are autotrophs. Examples आपसे पूछे जाते हैं एग्जाम में कि यानी टू नेम्स या तीन नाम आपको पूछे जाते हैं कि दो या तीन नाम आपको लिखने हैं ऑटोट्रॉप्स, या फिर एग्जाम्पल्स पूछे जा सकते हैं कि ऑटोट्रॉप्स के कौन कौन से एग्जाम्पल्स हैं तो आप बताइए। तो आपको याद रखने हैं। ऑटोट्रॉप्स का एक्चुअल मीनिंग क्या होता है। ऑटोट्रॉप्स मीन्स ये है कि ऐसे ऑर्गेनिज्म या ऐसे प्लांट्स जो कि अपना फूड है खुद बना लेते हैं, समझ पाए होंगे, अपना फूड खुद गेन कर लेते हैं। डेफिनेशन आपके सामने लिखी हुई है, can make their own food, ठीक है, क्या लिखा है, can make their own food, यानी वो खुद ही अपना भोजन है, फूड्स हैं, वो बना लेते हैं, ले लेते हैं, उनको क्या कहेंगे, ऑटोट्रॉप्स कहते हैं। ऑटो मीन्स समझ रहे होंगे, ऑटो ऑटोमेटिकली से आपको पता है ऑटो, ठीक है, और ट्रोफस मतलब फूड से रिगार्डिंग है, तो ऑटोमेटिकली यानी कि ऐसे प्लांट्स जो ऑटोमेटिकली खुद ही अपना फूड्स हैं वो मेंटेन कर लेते हैं, बना लेते हैं, ले लेते हैं। ठीक है, समझे होंगे तो समझ गए होंगे। इसके अंदर सबसे अच्छे एग्जाम्पल आप प्लांट हैं, साफ साफ लिखा है प्लांट्स are autotrophs. ठीक है, वहीं पर अपन सेकंड की बात करें तो एनिमल्स are heterotrophs, समझ है, दोनों का टर्मिनोलॉजी आपको याद रखना है। ऑटोट्रॉप्स मीन्स क्या होता है, हेटेरोट्रॉप्स मीन्स क्या होता है, आगे अपन डिटेल से पढ़ेंगे, don't worry. तो ऑटोट्रॉप्स और हेटेरोट्रॉप्स मीन्स आप समझ गए होंगे, ऐसे प्लांट्स या ऐसे ऑर्गेनिज्म जो खुद ही अपना फूड है वो ले लेते हैं, बना लेते हैं, ठीक है, can make their own food. ठीक है, और वहीं पर अपन हेटेरोट्रॉप्स की बात करें तो वो अपना फूड है खुद मेंटेन नहीं कर पाते हैं, खुद नहीं ले पाते, खुद नहीं बना पाते हैं, डिपेंड होते हैं ऑन प्लांट्स या अदर्स पर। ठीक है, डिपेंड्स होते हैं प्लांट्स या अदर पर, तो वो क्या होते हैं, हेटेरोट्रॉप्स होते हैं। I think समझ आ गया होगा। चलिए आगे चलते हैं, डाउट रहे तो comment सेक्शन में comment कर दीजिएगा, डाउट क्लियर हो जाएगा। चलिए बात करेंगे अब आगे अपन मोड ऑफ न्यूट्रिशन। ठीक है, न्यूट्रिशन के मोड्स के बारे में अपन पढ़ेंगे, जैसा कि अपने अभी रिसेंटली पढ़ा है ऑटोट्रॉफिक और हेटेरोट्रॉफिक, तो उसके बारे में अपन पढ़ेंगे। फर्स्ट वन अपन डिस्कस करते हैं ऑटोट्रॉफिक। यो आपने समझा होगा, उसमें मैंने बताया था कि वो अपना फूड है खुद ही बना लेते हैं, ठीक है, ऑन फूड लेते हैं, तो वो होते हैं ऑटोट्रॉफिक। वहीं पर आप डेफिनेशन इसके देखें तो kind of nutrition in which inorganic material like carbon dioxide and water etc are utilized to prepare organic food by process of photosynthesis। यानी कि आप समझे होंगे कि ऐसे ऑर्गेनिज्म हैं जो कि इनऑर्गेनिक मटेरियल को, लाइक वो कार्बन डाइऑक्साइड हो सकता है, वाटर हो सकता है, उनको ऑर्गेनिक कंपाउंड में एक्सचेंज कर लेते हैं या यूटिलाइज कर लेते हैं, तो उनको क्या कहते हैं, ऑटोट्रॉफिक कहा जाता है या ऑटोट्रॉफ कहा जाता है। By the process of, important है आपके लिए फोटोसिंथेसिस। किस प्रोसेस के थ्रू ऑटोट्रॉफिक होता है, तो वो फोटोसिंथेसिस के थ्रू होता है। उसका सबसे अच्छा एग्जाम्पल मैंने आपको पहले भी बताया, ग्रीन प्लांट्स जो भी हैं वो ऑटोट्रॉफिक के एग्जाम्पल्स हैं। ठीक है, तो आप समझ गए होंगे कि ऑटोट्रॉफिक एनिमल्स या ऑटोट्रॉफिक ऑर्गेनिज्म क्या होते हैं। तो ऑटो से मीनिंग समझ में आता है ऑटोमेटिकली, ट्रॉफिक जो कि फूड से रिलेटेड है, न्यूट्रिशन से रिलेटेड है। तो इसके अंदर क्या होता है, जैसे कि ग्रीन प्लांट्स की अपन बात करें तो वो खुद ही क्या कर लेते हैं, एक प्रोसेस उनके अंदर होती है, आगे डिटेल से पढ़ते हैं। तो एक प्रोसेस होती है जिसको फोटोसिंथेसिस कहा जाता है, उसके थ्रू ग्रीन प्लांट हैं इनऑर्गेनिक मटेरियल को लाइक कार्बन डाइऑक्साइड और वाटर को यूटिलाइज कर देते हैं इनटू the organic body या ऑर्गेनिक फूड के अंदर, जिसके थ्रू वो अपना न्यूट्रिशन फुलफिल कर लेते हैं। ठीक है, समझ गए होंगे I hope.
चलिए बात करते हैं अब अपन नेक्स्ट हेटेरोट्रॉफ्स के बारे में। नेक्स्ट अपन बात करेंगे हेटेरोट्रॉफ्स के बारे में। इसका जस्ट अपोजिट है, पहले ही मैंने आपको बता दिया। Heterotrophs a kind of nutrition in which organism do not possess the ability to synthesis their own food. They depend on autotrophs for their food supply directly और indirectly. समझ गए होंगे कि ये भी एक टाइप का एक प्रोसेस है, न्यूट्रिशन, काइंड ऑफ न्यूट्रिशन का है, जिसके अंदर not possess the ability of synthesis of their food, यानी कि खुद का जो फूड है उसको वो सिंथेसिस नहीं कर पाते, ऐसी उनके अंदर एबिलिटी नहीं होती है, वो डिपेंड होते हैं ऑटोट्रॉप्स। अब ऑटोट्रॉप्स की बात की अपन ने ग्रीन प्लांट्स, यानी ये डिपेंड होते हैं ऑटोट्रॉप्स इंडिविजुअल पर, ऑटोट्रॉप्स ऑर्गेनिज्म पर। अब वो डायरेक्टली भी हो सकते हैं और इनडायरेक्टली भी हो सकते हैं। उसका सबसे अच्छा एग्जांपल आप एनिमल्स को ले लेंगे और एनिमल्स में ह्यूमन को ले सकते हैं। आपको पता है ह्यूमंस टोटली डिपेंड होता है ऑटोट्रॉफिक पर, यानी कि जो वेजिटेबल्स आती है वो भी ऑटोट्रॉप्स के अंदर है, बट उनको अपन यूटिलाइज लेते हैं, उनको अपन फूड के रूप में लेते हैं, तो वो अपन क्या है एक तरीके से हेटेरोट्रॉप्स। ठीक है, तो आप समझ गए होंगे I hope. और ध्यान रखिए इनमें दोनों में डिफरेंस आपसे एग्जाम में पूछा जा सकता है, डिफरेंट डिफरेंट का डेफिनेशन पूछा जा सकता है, अलग अलग से शॉर्ट क्वेश्चन में आपको डेफिनेशन भी पूछा जा सकता है, एग्जाम्पल्स भी पूछे जा सकते हैं, उनके बीच में डिफरेंस भी आपसे पूछे जा सकते हैं, तो वो आपको याद रखने हैं। ठीक है फ्रेंड्स, चलते हैं अब आगे बात करते हैं अपन, I hope समझ गए होंगे। आगे बात करेंगे अब ऑटोट्रॉफिक न्यूट्रिशन को डिटेल से पढ़े, या इसी को ही कहे फोटोसिंथेसिस, जैसा अपन ने टर्मिनोलॉजी यूज़ किया था उधर ऊपर कि एक प्रोसेस है फोटोसिंथेसिस जिसके थ्रू ग्रीन प्लांट से अपना फूड को एक तरीके से सिंथेसिस करते हैं, तो उस प्रोसेस को कहा जाता है फोटोसिंथेसिस, और उसी को अपन डिटेल से पढ़ते हैं ऑटोट्रॉफिक न्यूट्रिशन या फोटोसिंथेसिस। तो उसके अंदर अपन ने बात की थी कि इनऑर्गेनिक जो मटेरियल्स होता है, इनऑर्गेनिक मटेरियल्स होता है उसको ऑर्गेनिक मटेरियल्स में कन्वर्जन किया जाता है या यूटिलाइज किया जाता है by the help of sunlight, chlorophyll. अब आगे क्लोरोफिल होता क्या है उसके बारे में मैं आपको बताऊंगा, बट आगे ध्यान रखें। देखिए, the organism which carry out the autotrophic nutrition are called the autotrophs. ठीक है, यानी ऑटोट्रॉफ्स किन्हें कहते हैं? ऑटोट्रॉफ्स वो ऑर्गेनिज्म होते हैं जो कि ऑटोट्रॉफिक न्यूट्रिशन को लेते हैं। ठीक है, समझ गए होंगे। सबका कोरिलेशन आपको रखना है क्योंकि स्टार्टिंग से अभी तक अपन पढ़ी यही रहे हैं, तो वो आपको याद रखना है। उसके अलावा यहाँ पर एक रिएक्शन टाइप में लिखा हुआ है ऑटोट्रॉफस, ठीक है, एनर्जी मॉलिक्यूल यूज करते हैं और इनऑर्गेनिक मटेरियल बनता है, उसको कन्वर्ट कर दिया जाता है कॉम्प्लेक्स हाई में, जिसको कार्बोहाइड्रेट्स कहते हैं। वहीं पर एक रिएक्शन आप नीचे देख पा रहे होंगे, Autotrophic nutrition is fulfil by the process by which autotrophs take carbon dioxide and water and convert these into carbohydrate in presence of chlorophyll sunlight is called the photosynthesis. You very well know, समझ आया होगा कि फोटोसिंथेसिस क्या होता है। तो फोटोसिंथेसिस एक ऐसा प्रोसेस है जिसके थ्रू जो ऑटोट्रॉफ्स हैं, यानी प्लांट्स की बात करें, ऑटोट्रॉफ्स कौन? प्लांट्स जो कि ऑटोट्रॉफिक न्यूट्रिशन लेते हैं, यानी ऑटोट्रॉफ्स हैं वो कार्बन डाइऑक्साइड और वाटर को कन्वर्ट कर देते हैं to the carbohydrate by the process या प्रेजेंस ऑफ the chlorophyll और सनलाइट। यानी क्लोरोफिल क्या होता है? प्लांट्स की लीव्स वगैरह में प्रेजेंट होता है, और सनलाइट है जो कि नेचुरली आ जाती है, इनकी प्रेजेंस में कार्बन डाइऑक्साइड और वाटर को कन्वर्ट कर दिया जाता है कार्बोहाइड्रेट्स में, और ये प्रोसेस ही होती है फोटोसिंथेसिस। ठीक है फ्रेंड्स, तो ये आपने पढ़ा फोटोसिंथेसिस, आप समझ आ गया होगा क्या प्रोसेस होती है। आपको इक्वेशंस नीचे लिखा हुआ है, इक्वेशंस आपको लिखा हुआ है, carbon dioxide plus water H2O, sunlight और क्लोरोफिल की प्रेजेंस में ये कन्वर्ट कर दिया जाता है कार्बोहाइड्रेट। ये जो कार्बोहाइड्रेट है ग्लूकोज है, ठीक है, C6H12O6। उसके अलावा ऑक्सीजन रिलीज होती है जिसको एक ह्यूमन बीइंग है जो कि रेस्पिरेशन में लेते हैं, यानी रेस्पिरेशन के अंदर वो लेते हैं, इनहेलेशन करते हैं वो रेस्पिरेशन के अंदर, ये रिजल्टेंट फोटोसिंथेसिस के रिजल्टेंट ही O2 बनती हैं और उसको एक ह्यूमन बीइंग है रेस्पिरेशन के अंदर लेता है। उसके अलावा वाटर है जो कि बनता है। ठीक है, तो ये इक्वेशन भी आपको याद रखनी है फ्रेंड्स, क्योंकि ये भी इंपॉर्टेंट इक्वेशन है, एग्जाम में काफ़ी बार पूछी हुई है, तो ये इक्वेशंस भी आपको याद रखनी है। फोटोसिंथेसिस क्या होता है वो याद रखना है, ऑटोट्रॉप्स और हेटेरोट्रॉप्स क्या होता है वो भी याद रखना है, और I think आप समझ रहे होंगे इस बात को। चलिए आगे चलते हैं, अपन बात करते हैं raw materials for the photosynthesis. And photosynthesis के अंदर रॉ मटेरियल जिसका यूज करते हैं एक प्लांट और फोटोसिंथेसिस प्रोसेस कंप्लीट होती है, वो कौन कौन से रॉ मटेरियल है। तो आपको पता चल गया होगा, पहले ही मैंने बता दिया सनलाइट। ठीक है, उसके अलावा क्लोरोफिल, और क्लोरोफिल कहाँ पर प्रेजेंट होता है मैंने आपको बताया, प्लांट्स के लीफ यानी पत्तियों के अंदर पाया जाता है। ठीक है, उसके अलावा कार्बन डाइऑक्साइड, ये भी रॉ मटेरियल है, ये क्वेश्चन भी काफ़ी बार पूछा हुआ है, CBSE और RBSE दोनों के अंदर ये पूछा हुआ है बोर्ड एग्जाम्स में, तो याद रखिए भूलना नहीं है, ये रॉ मटेरियल्स है। उसके अलावा वाटर्स, तो ये सारे क्या हैं, रॉ मटेरियल्स हैं जिनकी हेल्प से फोटोसिंथेसिस की प्रोसेस कंप्लीट होती है और वो अपना न्यूट्रिशन कर पाते हैं, और रिजल्टेंट हमें ऑक्सीजन और अदर न्यूट्रिएंट्स मिलते हैं। Because एक ह्यूमन बीइंग है वो हेटेरोट्रॉप्स है जो कि टोटली डिपेंड होता है ऑटोट्रॉप्स पर। I think समझ गए होंगे। चलिए बात कर रहे हैं नेक्स्ट पॉइंट की। नेक्स्ट है साइट ऑफ फोटोसिंथेसिस। साइट यानी फोटोसिंथेसिस की प्रोसेस होती कहाँ पर है, तो आपको पता चल गया होगा, मैंने बोला क्लोरोफिल कहाँ पर प्रेजेंट होता है, लीफ के अंदर होता है। तो chloroplast in the leaf, chloroplast contain chlorophyll जो कि ग्रीन पिगमेंट होता है, और इसी की हेल्प से ही फोटोसिंथेसिस प्रोसेस है जो कि कंप्लीटली हो पाती है। समझ गए होंगे। चलिए बात करते हैं आगे। ये छोटे छोटे पॉइंट हैं बट इनको छोटा ना समझे, एग्जाम में डायरेक्टली ये उठकर आते हैं और डायरेक्टली आपको आंसर लिखना होता है, तो ये सारे आपको याद रखने हैं। नेक्स्ट है मेन इवेंट्स ऑफ फोटोसिंथेसिस, यानी फोटोसिंथेसिस के अंदर कौन कौन से इवेंट्स हैं जो कि होते हैं, और ये भी एग्जाम में पूछा हुआ है, स्टार बना लीजिएगा, अपना नोट्स आप कवर कर रहे हैं तो कवर देख लीजिएगा, और जिसको मैंने डायरेक्टली ऑफलाइन में पढ़ाया है वो डायरेक्टली आप याद रखिएगा, ठीक है। तो अपना स्टार मार्क बना लीजिएगा, 100% इंपॉर्टेंट पॉइंट सही है और इंपॉर्टेंट एग्जाम्स में क्वेश्चन आने वाले हैं। चलिए मेन बात कर रहे हैं अपन मेन इवेंट्स फॉर फोटोसिंथेसिस, तो उसके अंदर क्या क्या होता है वो इवेंट्स अपन देखते हैं। सबसे फर्स्ट वन काम होता है, सनलाइट आती है नेचुरली और सनलाइट को एब्जॉर्ब किया जाता है, यानी जो लाइट एनर्जी है उसको एब्जॉर्ब किया जाता है। और एब्जॉर्ब कौन करता है वो भी आपको याद रखना है, कौन करता है, क्लोरोफिल। अब क्लोरोफिल क्या होता है वो भी याद रखना है, जो कि एक ग्रीन पिगमेंट है जो कि लीफ के अंदर प्रेजेंट होता है, ठीक है। तो फर्स्ट इवेंट आपको याद रखना है। नेक्स्ट इवेंट की अपन बात करें, नेक्स्ट इवेंट आपके सामने है the conversion of light energy into the chemical energy, splitting यानी breaking of water into the hydrogen और ऑक्सीजन। यानी उसके बाद क्या किया जाता है, कन्वर्जन किया जाता है light energy to chemical energy. अब उसके अंदर क्या होता है, साथ ही वाटर का ब्रेकडाउन होता है, ब्रेकडाउन के थ्रू जैसे कि H2O है और H2O यानी कि वाटर है, इसमें H2 अलग हो जाता है और O2 अलग हो जाता है, इसका ब्रेकडाउन भी होता है और कन्वर्जन होता है light energy to chemical energy, ठीक है, समझ आ गया होगा। और उसके बाद नेक्स्ट इवेंट होता है reduction of carbon dioxide, because अपन ने आगे पढ़ा है कि ये रॉ मटेरियल्स है, अब रॉ मटेरियल से उनका ब्रेकडाउन होगा, ब्रेकडाउन होगा तभी फोटोसिंथेसिस पूरी प्रोसेस होगी और उसके रिजल्टेंट ही न्यूट्रिएंट बनेंगे, कार्बोहाइड्रेट्स बनेंगे। यानी कार्बन डाइऑक्साइड ब्रेकडाउन होती है तो किसके अंदर होती है, कार्बोहाइड्रेट्स के अंदर, और वहीं पर वाटर जो ब्रेकडाउन होता है वो किसके अंदर होता है, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन के अंदर, ठीक है, समझ गए। चलिए अब बात करते हैं अपन एक और है इंपॉर्टेंट थिंग, इंपॉर्टेंट टॉपिक, वो भी अपन डिस्कस करते हैं। फोटोसिंथेसिस के बारे में आपने पढ़ा, ठीक है, उसके अलावा ऑटोट्रॉप्स हेटरोट्रॉप्स क्या होता है, life process होती क्या है, उसके अंदर कौन कौन से सिस्टम इंक्लूड हैं वो अपन ने देखे। अब देखते हैं अपन स्टोमेटा क्या होता है, ये भी इंपॉर्टेंट है, ये भी आपको याद रखनी है कि स्टोमेटा क्या होती है। तो आपने देखा होगा प्लांट्स की लीफ होती है यानी पत्ती होती है, उसके अंदर कुछ स्मॉल टाइप में होल्स प्रेजेंट होते हैं, tiny pores present on the surface of the leaves, यानी कि एक छोटे छोटे ये लीव्स है फ्रेंड्स, है ना, LEAF, ठीक है, लीव्स हैं, यानी कि लीव्स के अंदर कुछ छोटे छोटे पोर्स या होल्स हैं जो कि प्रेजेंट होते हैं, और उन्हीं पोर्स और है जो होल है उन्हीं को क्या कहा जाता है, स्टोमेटा कहा जाता है, जो कि एक लीफ के अंदर प्रेजेंट होता है। तो आपको याद रखना है, भूलना नहीं है। यानी कि tiny pores present on the surface of the leaves, उनको क्या कहा जाता है, स्टोमेटा कहा जाता है। मोस्ट इंपॉर्टेंट है और फोटोसिंथेसिस के लिए भी वो मोस्ट इंपॉर्टेंट है।
उसके अलावा अपन बात करते हैं इसके फंक्शन की कि ये पोर्स होते क्यों हैं, क्या रोल है इनका फोटोसिंथेसिस के लिए, तो वो भी आपको याद रखना है। ये भी पूछा हुआ है स्टोमेटा क्या होता है, इसका फंक्शन क्या होता है फ्रेंड्स, ठीक है। जो एग्जाम्स पॉइंट ऑफ व्यू से नहीं है उनको अपन नहीं पढ़ेंगे फ्रेंड्स, जो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू के अंदर होंगे यानी एग्जाम में आने की पॉसिबिलिटी होंगी उन्हीं को अपन डिटेल से पढ़ रहे हैं। तो कंसंट्रेशन के साथ पढ़े और नोट्स कवर करते रहे, क्योंकि ये काफ़ी हेल्पफुल रहेंगे आपके एग्जाम्स के लिए। बोर्ड एग्जाम्स के लिए तो है ही, बाकी अदर जो कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स हैं उनके रिगार्डिंग भी मैं क्वेश्चंस बता रहा हूँ कि कहाँ से क्वेश्चंस आ रहा है, ठीक है। तो वो याद रखिए आप। फंक्शन की अपन बात करें कि स्टोमेटा के फंक्शंस क्या होते हैं वो अपन बात करें तो देखेंगे। फंक्शन है, मेन फंक्शन मैंने लिए हैं, बाकी एक्स्ट्रा नहीं लिए हैं, केवल जो मेन फंक्शन है वही अपन याद रखेंगे। तो एक्सचेंज ऑफ गैसेस O2 और CO2, यानी कि फर्स्ट वन इसका मेन फंक्शन वो होता है, क्या होता है, एक्सचेंज करना गैसेस का, यानी कि ऑक्सीजन और कार्बन डाइऑक्साइड का एक्सचेंज अपना फोटोसिंथेसिस के अंदर पढ़ा भी है। और अपने ये भी पता है आपको, पहले प्रीवियस क्लासेस के अंदर आपने देखा भी होगा, पढ़ा भी होगा कि एक ह्यूमन है रेस्पिरेशन में ऑक्सीजन को गेन करता है, यानी ऑक्सीजन को इनहेल करता है और कार्बन डाइऑक्साइड को एक्सहेल करता है। वहीं पर प्लांट्स हैं डे टाइम में कार्बन डाइऑक्साइड को इनहेल करते हैं और ऑक्सीजन को एक्सहेल करते हैं। बट यही प्रोसेस सेम होती है नाइट टाइम में, यानी कि नाइट के समय जैसे अपन करते हैं ऑक्सीजन को इनहेल और कार्बन डाइऑक्साइड को एक्सहेल, वैसे ही प्लांट्स करते हैं। इसीलिए एक पॉइंट्स आपको याद रखना है, ऐसा कहा जाता है कि नाइट को एट the time night में पर्सन को ट्री यानी पेड़ पौधों के सामने, पेड़ पौधों के नीचे नहीं सोना चाहिए, ऐसा आपने सुना भी होगा। उसका रीज़न क्या है? उसका रीज़न यही है कि अपन भी ऑक्सीजन लेते हैं और वो भी ऑक्सीजन लेते हैं, तो वहाँ पर सराउंडिंग एरिया में ऑक्सीजन जो अमाउंट है वो कम हो जाता है और अपने को थोड़ा सा डिफ़िकल्टी होती है ब्रीथिंग के अंदर, ठीक है। तो ऐसा कहा जाता है, वो आपको याद रखना है। बट अपोजिट respiration होता है डे टाइम में, नाइट टाइम में सेम होता है, because photosynthesis की जो प्रोसेस होती है वो डे टाइम में होती है। अब डे टाइम में क्यों होती है फ्रेंड? क्योंकि सनलाइट होती है। अब सनलाइट नहीं होती है रात को, नाइट को, तो वो प्रोसेस नहीं हो पाती है और वो सेम अपने ही जैसे respiration प्रोसेस करते हैं, ठीक है। तो फर्स्ट वन पॉइंट आप समझ गए होंगे, एक्सचेंज करते हैं गैसों का स्टोमेटा। और स्टोमेटा क्या होता है? लीव्स के अंदर कुछ पोर्स प्रेजेंट होते हैं, उन्हीं को स्टोमेटा कहा जाता है, ठीक है। उसके अलावा मेन फंक्शन है loses large amount of water vapour, ठीक है, ड्यूरिंग ट्रांसपिरेशन, ठीक है। जैसे कि अपने के अंदर एक ह्यूमन बीइंग के अंदर पसीना आता है, स्वेटिंग आती है। अब आप कहेंगे कि अपनी स्किन में भी पोर्स प्रेजेंट होते हैं, बिल्कुल पोर्स प्रेजेंट होते हैं। जहां पर हेयर आपको दिखते हैं वहां पर अपने अंदर भी पोर्स प्रेजेंट होते हैं, ठीक है। और वैसे ही लीव्स के अंदर भी पोर प्रेजेंट होते हैं। तो पोर्स को स्टोमेटा कहा गया है और उनके फंक्शन अपन ने देखे, एक्सचेंज ऑफ गैसेज, और सेकंड फंक्शन है जो वाटर है उनका excretion करना, उनको वेपर फॉर्म में ट्रांसपोर्ट कर देना है, ठीक है, बाहर निकाल देना है। तो वो आपको याद रखना है, ठीक है फ्रेंड्स। तो ये अपन ने पढ़ा स्टोमेटा के रिगार्डिंग और उसके फंक्शन के रिगार्डिंग। अब थोड़ा सा छोटा सा पॉइंट अपन और डिस्कस कर लेते हैं कि जो प्लांट्स हैं अपन ने पढ़ा ऑटोट्रॉप्स और हेटेरोट्रॉप्स, बट अपन ने अभी एक और पॉइंट पढ़ना है, हेटेरोट्रॉप्स न्यूट्रिशन होता है उसके भी टाइप्स हो सकते हैं, ठीक है। और वो बेसिकली तीन टाइप्स हैं जो कि इंक्लूड है, वो आपको याद रखना है। क्या क्या होते हैं? फर्स्ट वन टाइप्स होता है होलोजोइक, ठीक है, सेकेंड वन सेफ्रोफाइट और थर्ड वन पैरासाइटिक। ये आपको याद रखना है फ्रेंड्स, ठीक है। अब क्या क्या होता है, होलोजोइक क्या होता है, सेफ्रोफाइट्स क्या होता है, पैरासाइटिक्स क्या होता है, वो आप देखें। होलोजोइक्स मतलब अपन बात कर रहे हैं हेटेरोट्रॉप्स की, ठीक है। ऑटोट्रॉप्स अपन कंप्लीटली पढ़ चुके हैं, अब बात कर रहे हैं अपन हेटेरोट्रॉप्स की, और उसके अंदर तीन टाइप्स अपन पढ़ेंगे। तो इन थ्री टाइप्स के अंदर फर्स्ट वन टाइप्स अपन देखेंगे holozoic nutrition, means animals take in solid food and break down inside the body. यानी कि जो भी हेटेरोट्रॉफिक ऑर्गेनिज्म है वो फूड को किस फॉर्म में लेंगे वो आपको याद रखना है। सॉलिड फॉर्म में फूड को लेंगे और बॉडी के अंदर उसका ब्रेक डाउन होगा, और ऐसा जो न्यूट्रिशन है उसको क्या कहा जाएगा, होलोजोइक न्यूट्रिशन कहा जाएगा, ठीक है। समझ आ गया होगा। लाइक अमीबा है, एनिमल्स हैं, वो अपन डिटेल से आगे पढ़ते जाएंगे। तो अभी इतना याद रखें, होलोजोइक्स मीन्स फूड को किस फॉर्म में लेगा, सॉलिड फॉर्म में लेगा, और बाद में ब्रेक डाउन होगा उसका इनसाइड the body, और उस न्यूट्रिशन को क्या कहा जाता है, होलोजोइक न्यूट्रिशन कहा जाता है, ठीक है। चलिए बात करते हैं अपन सेकंड की, और सेकंड है सेफ्रोफाइटिक। और सेफ्रोफाइटिक का मीनिंग ये है कि ऑर्गेनिज्म फीड ऑन डेड और डीके मैटर्स, यानी कि ऐसे ऑर्गेनिज्म हैं जो कि फीड करते हैं डेड एनिमल्स का। अब वो एनिमल्स हो सकते हैं या कोई मैटर हो सकता है डेड और डीके, जो कि खराब हो चुके हैं या फिर डेड हो चुके हैं, उनको यदि फीड के रूप में लेते हैं तो उनको क्या कहा जाता है, सेफ्रोफाइट्स कहा जाता है। लाइक एग्जाम्पल आप याद रखें फंगस, ठीक है। आपने देखा होगा आपके घर में कोई भी फूड पार्टिकल्स है, फूड मटेरियल्स रखा हुआ है, कुछ दिनों तक वो रखा हुआ है, उसके बाद उस पर एक ग्रीन लाइक फंगस लाइक आपको कलरफुल दिखाई देता है, वही फंगस है, वही फंजाई है फ्रेंड्स। और इस तरीके से काफ़ी सारी जगह पर यह फंजाइस वगैरह दिखाई देती है, ठीक है। तो ऐसे ऑर्गेनिज्म जो क्या करते हैं, फूड्स को डेड होने के बाद या डीके होने के बाद, खराब होने के बाद कंज्यूम करते हैं, लेते हैं, तो उनको क्या कहा जाता है, सेफ्रोफाइटिक ऑर्गेनिज्म। यानी उनका मोड ऑफ न्यूट्रिशन क्या होगा, सेप्रोफाइटिक न्यूट्रिशन, ठीक है। ये उनका मेथड्स है और उसी के आधार पर, उसी के अकॉर्डिंग उनको सेप्रोफाइटिक ऑर्गेनिज्म में इंक्लूड किया जाता है, ठीक है फ्रेंड्स। चलिए अब बात करते हैं अपन लास्ट पॉइंट की, और लास्ट है पैरासाइटिक का। पैरासाइटिक मीन्स आप समझ सकते हैं, जैसा कि मैंने आपको ऑफलाइन क्लासेस के अंदर बताया था। तो उसी के अकॉर्डिंग आपने देखा है पैरासाइटिक लाइफ क्लास के, सॉरी पैरासाइट्स लाइव इनसाइड और आउटसाइड अदर ऑर्गेनिज्म, यानी होस्ट की तरह कोई भी ऑर्गेनिज्म है जो कि बॉडी के अंदर भी रह सकते हैं, बाहर भी रह सकते हैं, बट न्यूट्रिशन किससे लेते हैं, उस ऑर्गेनिज्म और उस एनिमल से लेते हैं।
लाइक काफ़ी सारे एग्जाम्पल्स आपको पता होगा, ठीक है, जैसे कि टिक्स आपने देखे होंगे, टिक्स जो कि आपके हेयर्स के अंदर प्रेजेंट होते हैं, आपके हेड के अंदर, वो टिक्स आपके बॉडी के अंदर भी रह सकते हैं, बाहर भी रह सकते हैं, यानी कि कोई भी ऑर्गेनिज्म है वो बाहर भी हो सकते हैं और इनसाइड भी हो सकते हैं, अंदर भी हो सकते हैं, ठीक है, आउटसाइड या इनसाइड दोनों तरीके से रह सकते हैं। बट किसकी तरह रहेंगे, होस्ट की तरह रहेंगे। क्यों रहेंगे? क्योंकि वो न्यूट्रिशन कहाँ से लेंगे, उनकी बॉडी से लेंगे जिसके अंदर वो पैरासाइटिक या होस्ट के रूप में रहते हैं। जैसे कि एग्जाम्पल आप देख पा रहे होंगे, टिक्स बहुत ही अच्छा एग्जाम्पल है, आप सब जानते होंगे टिक्स के बारे में, ठीक है। उसके अलावा कोस्केटा भी होता है, प्लांट पैरासाइट्स है ये, ठीक है। तो ये सारे अपन ने डिस्कस किए और I hope आपको समझ आया होगा। एक बार ब्रीफली देख सकते हैं आप, ये सारा डिस्कस किया अपन ने। सबसे फर्स्ट वन अपन ने बात की थी life process का मीनिंग और उसके अंदर पार्ट्स उसके क्या क्या है। उसके बाद न्यूट्रिशन अपन ने डिस्कस किया, उसके बाद अपन ने मोड ऑफ न्यूट्रिशन डिस्कस किया, उसमें ऑटोट्रॉप्स हेटेरोट्रॉप्स डिस्कस किया। उसके बाद अपन ने फोटोसिंथेसिस प्रोसेस इंपॉर्टेंट टॉपिक है उसको डिस्कस किया, उसके रॉ मटेरियल्स डिस्कस किए, उसके मेन इवेंट्स डिस्कस किए, उसके बाद स्टोमेटा और उसके फंक्शन डिस्कस किए, और उसके बाद हेटेरोट्रॉपिक न्यूट्रिशन के अंदर अपन 3 टाइप्स के न्यूट्रिशन डिस्कस किए, होलोजोइक, सेप्रोफाइटिक और पैरासाइटिक, और ये सारे अपन ने डिस्कस किए होंगे। I hope आपको समझ आए होंगे और आपको बहुत ही कंसंट्रेशन के साथ देखना है, एक बार समझ नहीं आता तो दूसरी बार देखना है और अपने नोटबुक में इनके नोट्स जरूर कवर करना है, ठीक है फ्रेंड्स। तो आज का अपना फर्स्ट सेशन यहीं पर अपन फिनिश करते हैं। नेक्स्ट सेशन अपन लेकर आएंगे बहुत ही जल्दी और उसको मैं आपको नोटिफाई कर दूंगा। आपको सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा लेना है चैनल को, ताकि जैसे ही आपको इसका सेशन आता है आपको नोटिफिकेशन मिल जाए और आप देख पाएंगे। या फिर मैं आपको वैसे ही शेड्यूल बता देता हूँ ऑफलाइन क्लासेस के अंदर, तो वो आपको याद रखना है। और यदि आपको इसका pdf चाहिए तो telegram चैनल को ज्वाइन कर लीजिएगा, वहाँ पर आपको इसके pdf भी अवेलेबल मिल जाएंगे। तो don't worry, आज के लिए इतना ही। मिलते हैं अपन नेक्स्ट टॉपिक्स को लेकर, नेक्स्ट सेशन को लेकर बहुत ही जल्दी। तब तक के लिए पढ़ते रहिए। All the best, thank you very much.